Tgt pgt biology model paper में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्तनीय फुफ्फुसों में बड़ी संख्या में कूपिकाएं होती हैं, क्यों होती हैं? तो आंसर इसमें सही होगा बी, गैसों के विसरण के लिए और अधिक धरातलीय क्षेत्रफल बढ़ाने के लिए कूपिकाएं पाई जाती हैं। यानी जो मानव होता है, मानव में जो लंग्स होते हैं, जो फेफड़े होते हैं, इनमें लगभग 75 करोड़ कूपिकाएं पाई जाती हैं, एल्वोलाई पाई जाती हैं, जो लगभग में 100 वर्ग मीटर क्षेत्र में फैली रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क के बारे में निम्न में से क्या सही है? क्या सही है कहा गया है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, प्रमस्तिष्क का प्रांतस्थ भाग काफी विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा अवस्था का विज्ञान कहलाता है। जरा अवस्था यानी वृद्धावस्था का विज्ञान क्या कहलाता है? तो आपको बता दें कि इसका आंसर सही होगा डी वाला, जरण विज्ञान कहलाता है। मतलब विज्ञान की वह शाखा जिसमें वृद्धा अवस्था का अध्ययन किया जाता है, जरण का अध्ययन किया जाता है, उसे जरण विज्ञान या जेरेंटोलॉजी कहा जाता है, जेरेंटोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमनियोसेंटेसिस एक तकनीक है जिसका उपयोग किया जाता है। एमनियोसेंटेसिस एक तकनीक है, इसका उपयोग कहाँ करते हैं? तो आंसर सही होगा सी, गर्भ के लिंग निर्धारण में करते हैं। गर्भ के लिंग निर्धारण में। आपको बता दें कि एमनियोसेंटेसिस एक जन्म पूर्व रोग लक्षण संबंधी तकनीक है और गर्भधारण की प्रारंभिक अवस्था में ही माता के गर्भ में भ्रूण के चारों ओर उपस्थित एमनियोटिक द्रव की कुछ मात्रा भ्रूण को सुरक्षित रखते हुए सुई से निकाल ली जाती है और इस द्रव के भ्रूण को या भ्रूण के गुणसूत्रों का अध्ययन किया जाता है और इससे गर्भ के लिंग का निर्धारण भी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय का गति प्रेरक स्थित होता है। हृदय का गति प्रेरक किसमें स्थित होता है? तो आंसर सही होगा इसमें पहला, दाहिने अलिंद की भित्ति में। आपको बता दें कि हृदय की प्रत्येक स्पंदन या संकुचन की लहर दाहिने अलिंद में स्थित एक निश्चित बिंदु से प्रारंभ होती है, निश्चित बिंदु से शुरू होती है, जिसे गति प्रेरक कहा जाता है या पेस मेकर कहा जाता है। अंग्रेजी में क्या कहेंगे? पेस मेकर कहा जाता है, या संकुचन केंद्र भी इसी को कहा जाता है, या सिरा अलिंदा पर्व कहा जाता है। कोई भी नाम पूछा जाए, यस ए नोट कहा जाए तो भी आप यही समझेंगे, किसी भी नाम से पूछा जा सकता है, इसलिए सभी नाम ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाह्य कण विशिष्ट गुण होते हैं। बाह्य कण किसके विशिष्ट गुण होते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, स्तनियों के बाह्यकर्ण विशिष्ट गुण होते हैं, यानी जो स्तनधारी होते हैं, स्तनधारियों में बाह्यकर्ण छिद्र एक बड़ी मांसल उपास्थि में पिन्ना से ढका रहता है, जो हमारे कान बाहर जैसे निकले हुए हैं। और ये करते क्या हैं, जो कान बाहर निकले हुए हैं, तो ये ध्वनि तरंगों को रोकने का, इकट्ठा करने का कार्य करते हैं, कान में भेजने का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्परिवर्तन अथवा म्यूटेशन कहा जाता है। उत्परिवर्तन अथवा म्यूटेशन कहा जाता है किसको? तो आनुवांशिक गुणों में परिवर्तन को कहा जाता है। मतलब जीन या गुणसूत्र की रचना में जब आकस्मिक परिवर्तन हो जाते हैं या अपने आप जो परिवर्तन हो जाते हैं उसे ही उत्परिवर्तन कहा जाता है या म्यूटेशन कहा जाता है। और उत्परिवर्तन में न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं इनके क्रम में बदलाव हो जाता है, यानी बदलाव से प्रोटीन के जो अमीनो अम्ल होते हैं, अमीनो अम्ल के क्रम में परिवर्तन हो जाता है और प्रोटीन में परिवर्तन होने से उस जीव की रचना में भी परिवर्तन आ जाता है, अंतर आ जाता है और कार्य में भी अंतर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रक्रिया में ध्रुव कोशिकाएं बनती हैं? किस प्रक्रिया में ध्रुव कोशिकाएं बनती हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, अंडजनन में या ऊजेनेसिस में ध्रुव कोशिकाएं बनती हैं। और आपको बता दें कि प्रथम परिपक्वन जो होता है, प्रथम मैच्योरेशन जो होता है, उसके विभाजन के बाद एक द्विगुणित प्राथमिक अंडक कोशिका दो अगुणित असमान संतति कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है, बट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनिलिडा के विपरीत प्लेटीहेलमिन्थीस दर्शाता है। एनिलिडा के विपरीत कहा गया है, प्लेटीहेलमिन्थीस क्या दर्शाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, देह गुहा की अनुपस्थिति दर्शाता है। आपको बता दें कि एनिलिडा में देह गुहा अथवा सीलोम उपस्थित होती है, जबकि जो प्लेटीहेलमिन्थीज है, प्लेटीहेलमिन्थीज में देह गुहा अनुपस्थित होती है। अब क्यों अनुपस्थित होती है? क्योंकि ये प्राणी सीधे पचा हुआ भोजन प्राप्त करते हैं और एनिलिडा संघ के जंतु की देह गुहा में देह गुही द्रव भरा रहता है जो शरीर को दृढ़ता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसेल्सन तथा स्टाल ने अपने प्रयोग के लिए किस रेडियो समस्थानिक का प्रयोग किया था? किस रेडियो समस्थानिक का प्रयोग किया था? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला एन फिफ्टीन, एन पंद्रह रेडियो समस्थानिक का प्रयोग किया था। और मेसेल्सन तथा स्टाल ने प्रयोग में जो ये था एन पंद्रह नाइट्रोजन के आइसोटोप्स वाले बैक्टीरिया का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान का पर्दा कहा जाता है। कान का पर्दा इनमें से किसको कहते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला वाला टिम्पैनिक झिल्ली को कहा जाता है या टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को कहा जाता है। मतलब बाह्य कर्ण जो होती है, बाह्य कर्ण गुहा, इसके भीतरी सिरे पर कर्णपटह होता है या टिम्पैनिक मेम्ब्रेन होती है, एक मजबूत सी झिल्ली होती है जिसे ही कर्णपटह या टिम्पैनिक मेम्ब्रेन कहा जाता है, जो मध्य कर्ण गुहा को बाह्य कर्ण मीटस की गुहा से अलग करता है, इसे टिम्पैनिक झिल्ली कहा जाता है अथवा कान का पर्दा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु के गुणसूत्र की प्रतिकृति या कह लीजिए डुप्लीकेशन के दौरान डीएनए संश्लेषण का आरंभ एक प्रतिकृति या डुप्लीकेशन आरंभ स्थल से होता है तथा आंसर सही होगा इसमें से सी वाला, यह स्थल की एक दिशा में चलता है, स्थल की एक दिशा में चलता है, यानी जीवाणु में डीएनए प्रतिकृति सदैव एक निश्चित स्थान से प्रारंभ होती है, जिसे क्या कहते हैं, रेप्लिकेशन ओरिजिन बोला जाता है। और जीवाणु में केवल एक प्रतिकृति या कह लीजिए कि डुप्लीकेशन आरंभन होता है, एक जो एक दिशा में चलता है, एक दिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आर्थ्रोपोडा संघ से सम्मिलित है? आर्थ्रोपोडा संघ से, तो आंसर सही होगा इसमें से सी, सिल्वर फिश जो है आर्थ्रोपोडा से है, जो स्टार फिश है ये इकाइनोडर्मेटा से है, जो गोल्ड फिश है ये पिसीस से है, जो कटल फिश है ये मोलस्का से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक छोर पर कसाब के एक गुच्छे वाला जीवाणु कहलाता है। एक छोर पर एक कसाब का गुच्छा है तो इसे क्या कहेंगे? तो लोफोट्राइकस कहेंगे। लोफोट्राइकस यानी एक छोर पर कसाब के एक गुच्छे वाला जीवाणु लोफोट्राइकस कहलाता है। और जब एक फ्लैजिला या कसाब जीवाणु के एक छोर पर पाया जाता है तो उसे मोनोट्राइकस कहा जाता है, और जब फ्लैजिला दोनों छोर पर पाया जाता है तो उसे एम्फीट्राइकस कहा जाता है, और जब फ्लैजिला पूरे शरीर पर पाया जाता है तो उसे पेरीट्राइकस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपरा स्तनी के अंडाणु कहे जाते हैं। अपरा स्तनी के अंडाणु क्या कहे जाते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला वाला, अल्पपीतकी कहे जाते हैं। अल्पपीतकी का मतलब होता है माइक्रोलेसिथल। तो जो माइक्रोलेसिथल अंडे होते हैं, इन अंडों में पीतक कम मात्रा में महीन कणदार और जो कोशिका द्रव्य में बराबर फैला होता है, बराबर वितरित रहता है। जैसे कौन से? अपरा स्तनी है, हाइड्रा ले लीजिए, इसमें भी ऐसे ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलने पास की आरोही भुजा किसके लिए पारगम्य होती है? हेलने पास की आरोही भुजा किसके लिए पारगम्य है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, जल के लिए पारगम्य होती है, जल के लिए। और आपको बता दें कि इस क्वेश्चन को कहीं और से भी आप क्लियर कर लेना, क्योंकि थोड़ा मुझे डाउट लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायफ्राम से संबंधित तंत्रिका है। डायफ्राम से संबंधित तंत्रिका कौन सी है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, फ्रेनिक तंत्रिका जो होती है ये डायफ्राम से संबंधित तंत्रिका होती है। यानी स्तनधारियों की देह गुहा को एक पेशीय पर्दा या कह लीजिए कि डायफ्राम दो भागों में बांटता है। और डायफ्राम जो होता है ये फेफड़ों के वेंटिलेशन में सहायता करता है, वेंटिलेशन में। और जो फ्रेनिक है ये डायफ्राम से संबंधित तंत्रिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निसल्स के कण पाए जाते हैं। तो निसल्स के कण हम सभी लोग जानते हैं तंत्रिका कोशिकाओं में पाए जाते हैं, नर्व सेल में पाए जाते हैं। यानी तंत्रिका कोशिका के जो साइटान होता है या कोशिका काय होता है, कोशिका काय के जीवद्रव्य में अनेक धूसर असममित और छोटे बड़े निसल्स के कण बिखरे पड़े रहते हैं और इनमें राइबोसोम भी उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आमाशय में निम्न में से कौन सी कोशिकाएं एच सी एल का स्रावण करती हैं? ऐसी कौन सी कोशिकाएं हैं जो आमाशय में एच सी एल का स्रावण करती हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, श्लेष्मक कोशिकाएं होती हैं, श्लेष्मक कोशिकाएं, डी वाला ऑप्शन सही होगा। आपको बता दें कि आमाशय अंडाकार या थैलीनुमा होता है और आमाशय की श्लेष्म कला में जठर ग्रंथियां पाई जाती हैं और इन जठर ग्रंथियों में उपस्थित पेराइटल कोशिकाएं एच सी एल का स्रावण करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मादा मानव में जन्म के समय 20 लाख अंडे होते हैं, पूर्ण जनन अवधि में इनमें से कितने परिपक्व होते हैं, कितने मैच्योर होते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला वाला 500 यानी 500 मैच्योर होते हैं। बता दें कि मादा मनुष्य में जन्म के समय ही अंडाशय में लगभग 3 से 5 लाख तक ग्राफियन पुटिकाएं होती हैं, 3 से 5 लाख तक, और किशोरावस्था के समय केवल 34,000 पुटिकाएं ही बचती हैं, शेष सभी नष्ट हो जाती हैं। और स्त्री के पूरे जनन काल में केवल 500 पुटिकाएं परिपक्व होती हैं, मैच्योर होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक मानव की उत्पत्ति के संबंध में दो विपरीत दृष्टिकोण हैं। एक दृष्टिकोण के अनुसार एशिया में होमो इरेक्टस आधुनिक मानव के पूर्वज थे। यद्यपि डीएनए की विभिन्नताओं का अध्ययन आधुनिक मानव की उत्पत्ति अफ्रीका दर्शाता है। डीएनए की विभिन्नताओं से संबंधित कौन सा परीक्षण यह दर्शाता है? तो आंसर इसमें सही होगा पहला, एशिया की अपेक्षा अफ्रीका में अधिक विभिन्नताएं होती हैं। एशिया की अपेक्षा अफ्रीका में अधिक विभिन्नताएं होती हैं। तो आंसर सही होगा इसमें से कौन सा? पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, डी व्रीज ने जैव विकास का उत्परिवर्तन सिद्धांत प्रतिपादित किया जब वह कार्य कर रहे थे। किस पर कार्य कर रहे थे? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, ऑइनोथेरा लैमार्कियाना पर कार्य कर रहे थे। और ऑइनोथेरा लैमार्कियाना ना लिखा होता, अगर संध्या प्रिमरोज लिखा होता तो, तो संध्या प्रिमरोज सही हो जाता, क्योंकि उसी को कहा जाता है। और आपको बता दें कि जो हुंगो ड्रिवीज थे, इन्होंने प्रिमरोज पर अध्ययन के दौरान आकस्मिक परिवर्तनों को उत्परिवर्तन कहा था। जो अचानक परिवर्तन होते हैं उनको क्या कहा? उत्परिवर्तन है, म्यूटेशन है। और डिब्रीज ने बताया कि विकास धीरे-धीरे प्राकृतिक चयन के बाद न होकर इन आकस्मिक रूप से होने वाले परिवर्तनों या उत्परिवर्तन से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना जैव विकास में डार्विन के सिद्धांत का समर्थन करती है? कौन सी सी घटना है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, पीड़कनाशी प्रतिरोधक कीटों की प्रचुरता, ये जो है ये जैव विकास में डार्विन के सिद्धांत का समर्थन करती है। तो ये जो पीड़कनाशी प्रतिरोध कीटों की प्रचुरता है ये जैव विकास में डार्विन के सिद्धांत का समर्थन कैसे करती है? तो बता दें, प्रारंभ में या शुरुआत में अधिकतर जो मच्छर होते थे वो डीडीटी के प्रयोग से मर जाते थे, लेकिन धीरे-धीरे मच्छरों के ऊपर कीटनाशक का प्रभाव खत्म होने लगा और डीडीटी के लगातार प्रयोग होने से डीडीटी के प्रति संवेदनशील मच्छर तो मर गए, परंतु जिनमें प्रतिरोध क्षमता थी वे जीवित रहे। इस प्रकार धीरे-धीरे पूर्ण जनसंख्या प्रतिरोधक मच्छरों की हो गई, यानी पूरी जनसंख्या मच्छरों की प्रतिरोधक वाली ही बन गई। इस तरह से समर्थन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक के टैडपोल में क्लोमों के पाए जाने से संकेत मिलता है कि क्या संकेत मिलता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से ऑप्शन सही होगा डी वाला, मेढक गिलयुक्त पूर्वजों से विकसित हुए हैं। क्योंकि जो वान मेयर थे इन्होंने बताया था कि प्रत्येक प्राणी की भ्रूणावस्था उसके पूर्वजों की अवस्थाओं को दोहराती है, और जो अर्नस्ट हेकल थे इन्होंने बताया था कि प्रत्येक जीव का व्यक्तिवृत्त उसके जातिवृत्त की पुनरावृत्ति करता है। इसलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह निम्न में से कौन सा प्रमाण था जिससे यह संकेत मिला कि मानव का संबंध अन्य मानवाभ कपियों की अपेक्षा चिंपैंजी के साथ अधिक निकट का है? तो आंसर इसमें सही होगा डी वाला, लिंग गुणसूत्रों, अलिंग सूत्रों तथा माइटोकॉन्ड्रिया से निष्कर्षित डीएनए का प्रमाण था। आपको बता दें कि मानव डीएनए चिंपैंजी के डीएनए पैटर्न से काफी समानता रखता है और मानव तथा चिंपैंजी के डीएनए बैंडिंग पैटर्न में भी समानता रखते हैं, बैंडिंग पैटर्न में समानता, और सीरम टेस्ट में भी समानता रखते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया से निष्कर्षित डीएनए में भी समानता रखते हैं, इसलिए कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंत्रिका झिल्ली की विश्रामी अवस्था में यदि सांद्रण प्रवणताओं के कारण विसरण होने दिया जाए तो प्रवाह किस दिशा में होगा? तो आंसर इसमें सही होगा पहला वाला, के प्लस का कोशिका के अंदर की ओर प्रवाह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयोजक ऊतक की मास्ट कोशिकाओं में होते हैं। संयोजी ऊतक की जो मास्ट कोशिकाएं होती हैं उसमें क्या होते हैं? तो आंसर सही होगा बी, हिपेरिन तथा हिस्टामिन होते हैं। आपको बता दें कि मास्ट कोशिकाएं अंडाकार या गोलाकार छोटी अंतराली संयोजी ऊतक की मैट्रिक्स में उपस्थित होती हैं और ये हिपेरिन तथा सेरोटोनिन और हिस्टामिन का स्रावण करती हैं और रुधिर को जमने से रोकती हैं ताकि रुधिर जमे ना, उसका थक्का ना बने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी एक रोगी के रक्त विश्लेषण में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन की मात्रा असाधारण रूप से ज्यादा पाई गई। रोगी जिस प्रदूषित वायु को सांस द्वारा भीतर ले रहा था उसमें निम्न में से कौन सी गैस की असाधारण रूप से ज्यादा मात्रा थी?
तो आंसर सही होगा इसमें से लास्ट वाला कार्बन मोनोऑक्साइड की। बता दें कि कार्बन मोनोऑक्साइड की हीमोग्लोबिन के प्रतिबंधता O2 की तुलना में 200 से 300 गुना अधिक होती है और यह हीमोग्लोबिन से जुड़कर स्थायी यौगिक कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्निथीन चक्र द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा वर्ज्य पदार्थ रुधिर से हटाया जाता है? तो आंसर इसमें सही होगा सी वाला, CO2 तथा अमोनिया हटाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब रक्त में CO2 का सांद्रण बढ़ जाता है तब सांस लेना क्या हो जाता है? डी वाला ऑप्शन से होगा तीव्र और गहरा हो जाता है। तीव्र और गहरा। आपको बता दें कि रक्त में CO2 की अधिक सांद्रता से श्वसन केंद्र अधिक उद्दीपित हो जाते हैं, जिसके कारण श्वसन गहरी एवं तीव्र हो जाती है, जिसे हाइपरनिया कहा जाता है। हाइपरनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थैलीय प्राणी के लिए आवश्यक है कि वह कि वह क्या? चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया थैली प्राणी के लिए आवश्यक है कि वह, आंसर होगा जल का संरक्षण कर सके। मतलब जो थैली प्राणी हैं इन प्राणियों के लिए आवश्यक होता है कि वो जल का संरक्षण करें और ये प्राणी यूरिया तथा यूरिक अम्ल के रूप में नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिकोत्सर्जन निम्नलिखित में से किन में पाया जाता है? यूरिको उत्सर्जन किसमें पाया जाता है? तो पक्षी, सरीसृप और कीट में यूरिको उत्सर्जन पाया जाता है, यानी यूरिक अम्ल का उत्सर्जन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण की किस अवस्था के दौरान एडीपी से एटीपी के सर्वाधिक अणु बनते हैं? तो इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला के दौरान, इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, भोज्य पदार्थ के अवशोषण से संबंधित आंत की उपकला कोशिकाओं की सतह पर पाए जाते हैं। आंत की उपकला कोशिकाओं की सतह पर क्या पाए जाते हैं? तो पाए जाएंगे माइक्रोविलाई या सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से क्या अभिप्राय है? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से पहला, डीएनए के नमूनों के प्रोफाइलों के आणविक विश्लेषण को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कहा जाता है। और आपको यहाँ पर बताते चलें कि एलेक्स जेफरी ने, जो एलेक्स जेफरी थे, इन्होंने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का विकास किया था। कब? उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में किया था। और आपको बता दें कि डीएनए के नमूनों को प्रोफाइल के विश्लेषण को डीएनए प्रोफाइलिंग भी कहा जाता है। आप डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को डीएनए प्रोफाइलिंग के नाम से भी जाना जाता है, जान लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसी एक जोड़े में एक हार्मोन तथा उसके अभाव के कारण होने वाले रोग को सही मिलाया गया है।
तो आंसर सही होगा इसमें से पहला वाला ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, अंडोत्सर्ग का ना हो पाना, ना हो पाना यानी जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है ये पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है और पीयूष ग्रंथि के कहाँ से? तो अग्रभाग से स्रावित होता है। आपको बता दें जो इंसुलिन है इसकी कमी से मधुमेह रोग हो जाता है और जो पैराथायराइड है, पैराथायराइड की कमी से टिटेनी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी उत्परिवर्तन की घटना में एडिनिन के स्थान पर ग्वानिन आ जाती है तब इसे कहा जाता है। एडिनिन के स्थान पर ग्वानिन आ जाए तो उसे क्या कहेंगे? समोत्परिवर्तन कहेंगे, ट्रांजिशन कहेंगे। और जो लास्ट वाला है विषमोत्परिवर्तन, जब प्यूरीन का स्थान पिरिमिडीन ले लेती है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, प्यूरीन का स्थान पिरिमिडीन ले लेती है तो उसे विषमोत्परिवर्तन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन स्तनी वर्ग का मुख्य लक्षण नहीं है? देखिए इसके पहले के दो क्वेश्चन मैंने हटा दिए हैं, वो रिपीट हो गए थे दोबारा से तो उनको हटा दिया गया है। तो इसका आंसर सही होगा सी, दस जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं स्तनी वर्ग का मुख्य लक्षण नहीं है, से सभी जो हैं स्तनी वर्ग के लक्षण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी जाति के लिए निम्न में से क्या सत्य नहीं है? नहीं को जरूर ध्यान देंगे, याद रखेंगे, क्या सत्य नहीं है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, एक जाति के समुदाय में जीन स्थानांतरण या जीन फ्लो नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीलोमरेज एक एंजाइम है जो है एक, जो क्या है? तो आंसर सही होगा डी, इसमें से राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन होता है। राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन, आपको बता दें कि यूकैरियोटिक गुणसूत्रों के सिरे टीलोमियर कहलाते हैं और ये गुणसूत्रों के छोरों को स्थायित्व प्रदान करते हैं और एक गुणसूत्र पर टीलोमियर अनुक्रम टीलोमरेज नामक एंजाइम के द्वारा जोड़े जाते हैं। टीलोमरेज और टीलोमरेज राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकिरण के द्वारा सामान्य कोशिकाओं की अपेक्षा कैंसर कोशिकाएं अधिक सरलता से क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, क्योंकि क्योंकि उनमें तीव्र विभाजन हो रहा होता है। क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि कैंसर का मतलब ही होता है कि कोशिकाओं की अनियमित वृद्धि, तेजी से वृद्धि, अनियमित वृद्धि ही कैंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक महिला एवं एक पुरुष जो किसी आनुवंशिक रोग के लक्षण नहीं दर्शाते हैं, उनके सात बच्चे, दो लड़कियां और पांच लड़के हैं। इनमें से तीन लड़के रोग से पीड़ित हैं जबकि कोई भी लड़की रोग से प्रभावित नहीं है। इस रोग हेतु आप निम्न में से वंशागति की किस विधि को प्रस्तावित करेंगे? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला लिंग सहलग्न अप्रभावी, सेक्स लिंक रिसेसिव। आपको बता दें कि इस रोग का जीन एक्स गुणसूत्र पर होता है, एक्स, और माता रोग की वाहक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रक में बाह्य वंशागत के लिए उत्तरदायी जीन किसमें पाए जाते हैं? केंद्रक में बाह्य वंशागत के लिए पूछा गया है, तो आंसर सही होगा इसमें से पहला माइटोकॉन्ड्रिया तथा क्लोरोप्लास्ट यानी लवक में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाबरागी प्रोकैरियोट, दाबरागी प्रोकैरियोट, तो आंसर सही होगा सी, बहुत गहरे समुद्री अवसादों में वृद्धि एवं गुणन करते हैं। आपको बता दें, ऐसी परिस्थिति में जहां वातावरण का दबाव अधिक रहता है वहां पर वृद्धि और गुणन करने वाले जीव दाबरागी जीव कहलाते हैं, दाबरागी। और ये जीव मुख्यतः गहरे सागर में पाए जाते हैं, गहरे सागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से गलत कथन को चुनिए। जो गलत कथन है उसे चुनना है, तो आंसर सही होगा इसमें से बी, प्राण में दो जोड़ी श्रृंगिकाएं पाई जाती हैं। ये गलत कथन है क्योंकि प्राण में दो जोड़ी श्रृंगिकाएं नहीं, एक जोड़ी श्रृंगिकाएं पाई जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवांशिक अभियांत्रिकी द्वारा जीवाणुओं में मानव प्रोटीन का निर्माण संभव हुआ क्योंकि, कैसे संभव हुआ? आंसर सही होगा इसमें से वाला जेनेटिक कोड सार्वभौमिक है, जेनेटिक कोड सार्वभौमिक है। बता दें कि संदेशवाहक आरएनए पर न्यूक्लियोटाइडों का जो विशिष्ट क्रम होता है, जो एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में अमीनो अम्ल के क्रम को दिखाता है, निश्चित करता है, उसे ही आनुवांशिक कूट कहा जाता है। और आनुवांशिक कूट या जेनेटिक कोड सार्वभौमिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रोसोफिला मेलेनोगैस्टर में होते हैं, क्या होते हैं? तो तीन जोड़ी कायिक गुणसूत्र और एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। बी वाला ऑप्शन सही होगा, बी वाला। आपको बता दें कि ड्रोसोफिला में कुल आठ गुणसूत्र होते हैं, आठ, जिनमें से तीन जोड़े ऑटोसोम और एक जोड़ा लिंग गुणसूत्र होता है। नर ड्रोसोफिला में लिंग गुणसूत्र एक्स वाई होते हैं, जबकि जो मादा ड्रोसोफिला होती है, मादा ड्रोसोफिला में लिंग गुणसूत्र एक्स एक्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणुओं में लैंगिक प्रजनन की खोज की थी, लैंगिक प्रजनन की तो लेडरबर्ग और टाटम ने की थी। पहला वाला ऑप्शन सही होगा, यानी लेडरबर्ग और टाटम ने यह सिद्ध किया था कि जीवाणुओं में लैंगिक जनन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और यह रूपांतरण, पारक्रमण तथा संयुग्मन के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु जो नाइट्रेट को आणविक नाइट्रोजन में बदलता है कहलाता है, क्या कहलाता है?
डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया कहलाता है या डीनाइट्रीफाइंग जीवाणु कहलाता है। तो ऑप्शन सही होगा इसमें से कौन सा? डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरफेरॉन किसको नियंत्रित करने में उपयोगी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और किसको नियंत्रित करने में उपयोगी है पूछा गया है, तो इसका आंसर सही होगा बी वाला, इंटरफेरॉन कैंसर को नियंत्रित करने में उपयोगी है। आपको बता दें कि आइजैक और लिंडेमान ने बताया था कि विषाणु द्वारा संक्रमित पोषक कोशिका कुछ पदार्थ स्रावित करती है जो विषाणु संक्रमण को रोकती है और इन पदार्थों को ही इंटरफेरॉन कहा जाता है। इंटरफेरॉन के बारे में अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल में जाकर के आप वीडियो को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट का प्रयोग किसके बनाने में होता है? अमोनिया, अल्कोहल, दही, पेट्रोल। ईस्ट का उपयोग किसको बनाने के लिए किया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, शराब अथवा अल्कोहल को बनाने में ईस्ट का उपयोग किया जाता है। ईस्ट या सैक्रोमाइसिस सेरेविसी आप कह लीजिए, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी का प्रयोग चीनी या माल्ट पदार्थों के किण्वन से शराब बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जीवों एवं पर्यावरण में अन्योन्य क्रिया के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो पारिस्थितिकी कहा जाता है या इकोलॉजी कहा जाता है। आपको बता दें कि सबसे पहले अर्नस्ट हेकल नामक जंतु विज्ञान शास्त्री ने सन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था, इकोलॉजी शब्द का, और इनके अनुसार वातावरण और जीव समुदाय के पारस्परिक संबंध के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल रोटी की सामान्य फफूंद है। डबल रोटी की सामान्य फफूंद कौन सी है? तो जो म्यूकर होती है ये डबल रोटी की सामान्य फफूंद होती है। म्यूकर यानी जो राइजोपस है, राइजोपस मृतजीवी होता है और सामान्यतः डबल रोटी पर उगता है, इसीलिए इसे राइजोपस को डबल रोटी की फफूंदी भी कहा जाता है, ब्रेड मोल्ड भी कहा जाता है और इसमें काले रंग के बीजाणु बनते हैं, इसीलिए इसे काली फफूंदी के नाम से भी जाना जाता है। सभी नामों को जानते चलिए, किसी भी नाम से वही प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषाणु में उपस्थित होता है, तो विषाणु में या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, क्योंकि विषाणु में एक ही न्यूक्लिक पदार्थ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नास्टाक द्वारा होता है। नास्टाक द्वारा तो हेटेरोसिस्टस में, हेटेरोसिस्टस में होता है। आपको बता दें कि नास्टाक एक नील हरे शैवाल है, यह ब्लू ग्रीन अलगी है और इसकी कोशिकाएं प्रोकैरियोटिक होती हैं और इसमें विशेष प्रकार की कोशिकाएं हेटेरोसिस्ट पाई जाती हैं। इनमें नाइट्रोजनेज एंजाइम पाया जाता है। जो हेटेरोसिस्ट होती हैं इनमें नाइट्रोजनेज एंजाइम पाया जाता है जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप जगत का प्रोकैरियोटा एवं यूकैरियोटा में विभाजन किन लक्षणों पर आधारित है? किन लक्षणों पर? तो उपर्युक्त सभी लक्षणों पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टोमेटा नियमन में निम्न धातु का आयन प्रयुक्त होता है। स्टोमेटा नियमन में कहा गया है कौन सा धातु प्रयुक्त होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, पोटेशियम प्रयुक्त होता है, पोटेशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस पादपों में स्त्रीधानी अनुपस्थित होती है? ऐसा कौन सा पादप है जिसमें स्त्रीधानी नहीं पाई जाती है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, स्पाइरोगायरा में स्त्रीधानी या आर्चिगोनियम अनुपस्थित होती है, नहीं होती है, जबकि शेष तीनों में आर्चिगोनियम या स्त्रीधानी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधा जिसने हुंगो डी ब्रीज को प्रसिद्ध बना दिया, उस पौधे का नाम क्या था? तो आइनोथेरा लैमार्कियाना था। ऑप्शन सही होगा सी वाला, या कह लीजिए संध्या प्रिमरोज पौधे ने हुंगो डी ब्रीज को प्रसिद्ध बना दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज का श्वसन भागफल दर है। ग्लूकोज का श्वसन भागफल दर कितना होगा? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, एक दशमलव जीरो होता है। आर क्यू बराबर होता है निष्कासित सीओ टू का आयतन बटे अवशोषित ओ टू का आयतन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्र प्रारूप का अर्थ है। गुणसूत्र प्रारूप का अर्थ क्या होता है? आंसर सही होगा बी, गुणसूत्र समुच्चय का लक्षण प्रारूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोमल आरएनए का संश्लेषण होता है। संश्लेषण तो न्यूक्लियोलस में होता है, न्यूक्लियोलस में केंद्रिका में होता है और केंद्रिका में डीएनए से बनता है, ये डीएनए से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीट रोधी परजीवी कपास का उत्पादन डीएनए के एक खंड के निवेशन से किया गया जो लिया गया था किससे? तो एक जीवाणु से लिया गया था या एक बैक्टीरिया से लिया गया था। और कौन सा बैक्टीरिया था? बैसिलस थुरिंजिएंसिस। अधिक जानकारी के लिए आप चैनल से वीडियो को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका चक्र की किस प्रवस्था में माइटोकॉन्ड्रिया व हरित लवक का गुणन होता है? किस प्रवस्था में होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी वाला, जी टू प्रवस्था में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेमन घास का वानस्पतिक नाम है। लेमन घास का वानस्पतिक नाम पूछा गया है तो आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, सिम्बोपोगान सिट्रेटस होता है। आपको बता दें कि यह ग्रामिनी कुल का पौधा है, ग्रामिनी, और इसे लेमन घास, सेट्रोनेला घास या बुखार घास भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए अणु के विशिष्ट स्थल के फास्फोडाइस्टर बंधों को तोड़ने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला एंजाइम है। तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम, और इसे रासायनिक चाकू भी कहते हैं। इसे रासायनिक चाकू के अलावा आणविक कैंची के नाम से भी जाना जाता है। कोई भी ऑप्शन में रखकर पूछा जा सकता है तो घबराएंगे नहीं, चाहे रासायनिक चाकू कहा जाए, चाहे आणविक कैंची कहा जाए, चाहे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम कहा जाए, आप वही बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन में संक्रामक कण जिनमें न्यूक्लियो अम्लों का अभाव होता है वे कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? उन्हें प्रियॉन्स कहा जाता है। और ये केवल प्रोटीन के बने होते हैं, केवल प्रोटीन के। और इसकी खोज स्टैनले प्रोसिनर ने की थी, स्टैनले प्रोसिनर ने, जिसके लिए उन्हें उन्नीस सौ सत्तानबे में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहक आरएनए में त्रिक कोडान जो सामान्यतः प्रोटीन संश्लेषण में आरंभ बिंदु होता है, आरंभ बिंदु होता है त्रिक कोडान जो आरंभ बिंदु होता है, तो आंसर सही होगा पहला ए यू जी, ए यू जी यानी वाहक आरएनए में त्रिक कोडान जो सामान्यतः प्रोटीन संश्लेषण में आरंभ बिंदु या स्टार्टिंग पॉइंट होते हैं उसे ए यू जी कहा जाता है, जबकि U A A, U A G और यू जी ए को समापन कोडान कहा जाता है, समापन कोडान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पत्रक पर्णवृंत के शीर्ष पर जुड़े होते हैं तो वह पत्ती कहलाती है, क्या कहलाएगी? हस्ताकार संयुक्त पत्ती कहलाती है। और अधिक जानकारी के लिए आप मेरे चैनल से पत्ती वाला वीडियो देख लीजिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन ऑप्शन दिए गए हैं और तीन ऑप्शन पर आधारित नीचे चार ऑप्शन हैं, उनमें से चुनना है। तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, पहला और तीसरा दोनों, यानी युग्मक सदैव अगुणित होते हैं, और जो तीसरा वाला है मादा युग्मक उच्च पादपों में सदैव नर युग्मकों की तुलना में बड़े आकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए उत्तरदायी है इसका, किसका? रतौंधी के लिए, हम सभी लोग जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टोमा को सामान्यतः कहते हैं, सिस्टोमा को सामान्य रूप से क्या कहा जाता है? तो रक्त फ्लूक कहा जाता है या ब्लड फ्लूक कहा जाता है, चाहे आप रक्त फ्लूक कहें चाहे ब्लड फ्लूक कहें सिस्टोमा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत के अवक्षय का प्रमुख कारण है। चार ऑप्शन दिए गए हैं और ओजोन परत के अवक्षय का प्रमुख कारण पूछा गया है, तो ऑप्शन सही होगा सी, एयर कंडीशनर एवं रेफ्रिजरेटर प्रमुख कारण होते हैं। क्यों? क्योंकि इनसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलती है, सी एफ सी गैस निकलती है और वही जहरीली होती है जो ओजोन परत को नष्ट करती है, जगह जगह पर छिद्र करती है, ओजोन होल करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन कंकाल पेशियों के पतले तंतुओं से संबंधित है? तो मायोसिन, मायोसिन कंकाल पेशियों के पतले तंतुओं से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समसूत्री विभाजन के अंतर्गत केंद्रक कला अदृश्य हो जाती है, किसमें अदृश्य हो जाती है? आंसर सही होगा बी, विलंबित पूर्वावस्था में अदृश्य हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेक्टिन किसकी आंखों में पाया जाता है? पेक्टिन, तो आंसर सही होगा डी, पक्षी की आंखों में पेक्टिन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आभासी देह गुहा का निर्माण किससे होता है? आभासी देह गुहा का निर्माण किससे होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, ब्लास्टोसील से होता है, ब्लास्टोसील से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्केल्स डिस्क होती है। मार्केल्स डिस्क किससे होती है, किसमें होती है? तो आंसर सही होगा तंत्रिकांत में होती है। तंत्रिकांत यानी तंत्रिका के अंत में मार्केल्स डिस्क पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोसिस्टम में प्रमुख ऊर्जा का स्रोत होता है। इकोसिस्टम में तो ऊर्जा का स्रोत प्रमुख रूप से सूर्य का प्रकाश है, सूर्य की रोशनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके अंडकों में लैंप ब्रश गुणसूत्र पाया जाता है? तो उपर्युक्त सभी के, चाहे वो उभयचर हो, चाहे वो सरीसृप पक्षी हो, चाहे कीट तथा तारामीन हो, इन सब में लैंप ब्रश गुणसूत्र पाए जाते हैं और ये सबसे बड़ा गुणसूत्र कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोजोआ अंतः परजीवी का उदाहरण नहीं है? हाइड्रामीबा और हाइड्रोक्सेना ये अंतः परजीवी के उदाहरण नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संरचनाओं या अंगों के समूहों के समान कार्य होते हैं? ऐसी कौन सी संरचनाएं जिनके समान कार्य होते हैं? आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, केचुए में वृक्कक, काकरोच में मैलपीघियन नलिकाएं और चूहे में यूरिनरी ट्यूब्यूल्स समान अंग होते हैं, समूह समान कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य गाल्जी उपकरण का नहीं है? कौन सा कार्य गाल्जी उपकरण का नहीं है? आंसर सही होगा इसमें से डी, प्रोटीन संश्लेषण का स्थल जो है ये गाल्जी उपकरण का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडॉक्स अपक्रियाओं से संबंधित खनिज है। रेडॉक्स तो F E C U, redox अपक्रियाओं से संबंधित खनिज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए प्राणियों के बारे में कौन सा कथन सही है? गोल कृमि एवं कूटगुही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ अमीनो अम्ल एक से अधिक प्रकूटों द्वारा कूटित होते हैं, इसलिए आनुवंशिक कूट होते हैं। क्या होते हैं? अपहासित होते हैं, अपहासित। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, समसूत्री विभाजन की किस अवस्था में दोनों अर्धगुणसूत्र एक दूसरे से पृथक होकर विपरीत ध्रुवों की ओर गति करने लगते हैं और इन्हें भविष्य के पुत्री केंद्रकों के गुणसूत्र कहा जा सकता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी वाला, एनाफेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान है एक अविकल्पी अवायवी है। तो आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, क्लास्ट्रीडियम टेटनी अविकल्पी अवायवीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कोशिका अंग या जीव के आकार, द्रव्यमान एवं आयतन का अनुत्क्रमणीय या स्थायी रूप से बढ़ना क्या कहलाता है? तो वृद्धि कहलाता है, वृद्धि पहला वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दायां अलिंद रक्त प्राप्त करता है, किससे प्राप्त करेगा? तो सुपीरियर एवं इंफीरियर वेना कोवा से प्राप्त करता है, वेना कावा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धारीदार पेशी में संकुचनशील तंत्र की कार्यात्मक इकाई है, तो सार्कोमियर इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैमल्स की दृष्टि से रासायनिकी में प्रकाश संवेदी पदार्थ को कहते हैं, रोडोप्सिन कहा जाता है, पहला वाला ऑप्शन से होगा, पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्क नलिकाओं की उत्पत्ति होती है, वृक्क नलिकाओं की उत्पत्ति इंडोडर्म से होती है, इंडोडर्म यानी अंतः त्वचा से होती है, सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेविड खंडों को टीनिया के शरीर से झड़कर गिरना कहलाता है, एपोलाइसिस कहलाता है, पहला ऑप्शन से होगा एपोलाइसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोमेरुलस बना होता है, अभिवाही धमनिका का ग्लोमेरुलस बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी जीव की वृद्धि एवं विकास के नियंत्रण हेतु कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है? तो ऑप्शन सही होगा बी, सोमैटोट्रोपिन हार्मोन उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों में वृक्कों का कार्य किसको उत्सर्जित करना है? वृक्कों का कार्य तो अत्यधिक लवण, यूरिया तथा जल को उत्सर्जित करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर तो ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड चक्र माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया सजिनेटा टीनिया सोलियम से भिन्न है क्योंकि इसमें अनुपस्थित होती है तुंडक, ए वाला सही होगा, तुंडक अनुपस्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिफेलोपोडा जानवरों का एक वर्ग है जिसमें जिसमें सिर संलग्न होता है वक्ष से, सिर जुड़ा होता है वक्ष से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्ताकार डीएनए पाया जाता है, वृत्ताकार डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया एवं हरित लवक में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोनोकॉन्डाइल झिल्लीनुमा दंत रहित कपाल पाया जाता है, तो मोनोकॉन्डाइल झिल्लीनुमा दंत रहित कपाल कबूतर में पाया जाता है, पाइजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जीवों को जगत प्रोटिस्टा में रखा गया है? तो उपरोक्त सभी को जगत प्रोटिस्टा के अंतर्गत रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जीवों का कौन सा समूह बिना किसी अपवाद के अपनी विशेषताओं के साथ सुमेलित है? बिना किसी अपवाद के, तो कॉन्ड्रिक्थीज इनमें से उपस्थित अंतः कंकाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः कॉकरोच के लिए इनमें से क्या सही है? क्या सही होगा? तो डी वाला ऑप्शन से होगा, भोजन मैंडिबल व पेसड़ी द्वारा पीसा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूकैरियोट्स में अनुलेखन में विषमांगी केंद्रकीय आरएनए निम्न द्वारा अनुलेखित होता है, आरएनए पॉलीमरेज सेकंड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीलोफेज अवस्था के लिए निम्न में से क्या सही है? तो उपरोक्त सभी सही है, डी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक सूत्र कणिका कलावलन बनाती है, ये कहलाते हैं क्रिस्टी कहलाती है, क्रिस्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विपार्श्वीय सममिति देखने वाला प्राणी जगत का पहला संघ प्लेटी हेलमिन्थीज है, डी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सेलेंट्रेटा संघ से सम्मिलित है? सीलेंट्रेटा संघ से कौन सा सम्मिलित है? समुद्री कुकम्बर, समुद्री खीरा कह सकते हैं आप, सी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टैडपोल से थायराइड ग्रंथि को निकाल देने पर यह क्या होगा? जीवन पर्यंत एक टैडपोल ही रहेगा। थायराइड ग्रंथि को अगर निकाल देंगे तो थायराइड ग्रंथि को अवटु ग्रंथि भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाल्जी निकायों का एक प्रमुख कार्य है प्रोटीन का शर्करा के साथ संयोजन करना, गाल्जी निकायों का प्रमुख कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपार्जित लक्षणों की वंशागति किसके सिद्धांत का मुख्य बिंदु थी? तो लैमार्क के सिद्धांत का मुख्य बिंदु थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में पुनर्जनन होता है मोरफलेक्सिस से, मोरफलेक्सिस के द्वारा हाइड्रा में पुनर्जनन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुकाओं में देह गुहा का निर्माण होता है, तो आंसर सही होगा प्रारंभ में एंटीरोसीलिक तथा बाद में साइजोसीलिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत अस्थिमज्जा का कार्य, पीत अस्थिमज्जा का कार्य वसा को संग्रहित करना होता है, वसा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरी चक्र किसके मध्य संबंध स्थापित करता है? कोरी चक्र पेशी ग्लाइकोजन तथा यकृत ग्लूकोज के मध्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिरण पिंडिका पाई जाती है, स्थिरण पिंडिका एसिडियन लार्वा में पाई जाती है, एसिडियन लार्वा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलीमरेज सर्वाधिक क्रियाशील होता है, एस अवस्था में पॉलीमरेज सर्वाधिक क्रियाशील होता है। और अंतिम क्वेश्चन है, पॉलीकीटा में सीटी की प्रकृति होती है, तो पॉलीकीटा में सीटी की प्रकृति समूह में होती है, ग्रुप में होती है। तो आज के अंक में इतना ही।